नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तुला राशि देवगुरु बृहस्पति वक्री होने जा रहे हैं। 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 तक वो अपनी गति को परिवर्तित कर देंगे और वक्री गति से चलेंगे। अभी वो वृषभ राशि में विराजमान है। तो ग्रह की गति परिवर्तन से उसके परिणाम भी बदल जाते हैं। चलिए जानते हैं विस्तार से कि उनके इस वक्र गति के कारण आपकी लाइफ में क्या प्रभाव पड़ेगा, लक्ष्मी नारायण राजयोग का कितना आपको साथ मिलेगा। देखिए, देवगुरु बृहस्पति जो हैं, विष्णु स्वरूप जो है, विष्णु भगवान को भी गुरु कहा गया है और बृहस्पति को देवगुरु कहते हैं। अब बृहस्पति हमें ज्ञान देते हैं। बृहस्पति की दो राशियां हैं, धनु राशि और मीन राशि। धनु राशि बृहस्पति की सकारात्मक राशि है और मीन राशि नकारात्मक, यानी बृहस्पति ज़्यादा शुभ फल धनु राशि को देते हैं और मीन राशि में थोड़ा कम। लेकिन हम देवगुरु की बात कर रहे हैं। देवगुरु के पास तीन दृष्टियां होती है। गुरु जहां पर देखते हैं उस जगह को रोशन कर देते हैं, धन वर्षा करते हैं, भला करते हैं, लेकिन जहां बैठते हैं वहां पर परेशानी है। देखिए, महर्षि पराशर कहते हैं कि बृहस्पति कुंडली के सवा लाख दोषों को दूर कर सकता है, अकेला बृहस्पति। जब इतने दैव योग से संपन्न देवगुरु वक्र अवस्था में जाएंगे, अभी वृषभ राशि में विराजमान है, और तब आपकी लाइफ में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति कुबेर योग भी बना रहे हैं, धन के लिए बहुत अच्छा है। तुला राशि वालों, आपके लिए देवगुरु का बृहस्पति का वक्री होना अनिश्चितताओं के भाव में, यानी अष्टम भाव में जब आपके देवगुरु बृहस्पति वक्री होंगे तो आपको तंत्र मंत्र की तरफ झुकाव देंगे और अष्टम का वक्री गुरु पैतृक धन प्राप्ति भी करवाता है। तो देवगुरु बृहस्पति आपके आठवें भाव में गोचर कर रहे हैं, वहीं पर वक्री होंगे। बृहस्पति आध्यात्मिकता के लिए यहाँ बेहतर हैं क्योंकि धर्म में आपका झुकाव देंगे, लेकिन धन की मुश्किलें उलझने जरूर देंगे। अब वक्री होंगे तो उलझने जितनी है उनको बढ़ाएंगे, बढ़ा के खोल देंगे। अब यहाँ पर क्या होगा, इनकी दृष्टि सातवीं जो दृष्टि है आपके दूसरे यानी कि धन भाव पर जाती है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं, जब वृश्चिक राशि में होंगे यानी तेरह अक्टूबर से सात नवंबर तक शुक्र जब वृश्चिक में होंगे तो वह बृहस्पति के साथ समसप्तक योग बनाएंगे, यानी उनके आमने सामने रहेंगे तो लक्ष्मी नारायण राजयोग बनेगा, जो आपके लिए अति शुभ होगा ये वक्त। यानी आपकी धन की मुश्किलों को इस पीरियड में दूर करने का बेहतर योग बन रहा है, तो आपके लिए अनुकूल रहेगा। याद रखिए, तेरह अक्टूबर से सात नवंबर के मध्य धन आने के रास्ते खुलेंगे। और देवगुरु बृहस्पति जब आपके दूसरे भाव को देखेंगे, आठवें भाव में बैठेंगे, बारहवें भाव को भी देखेंगे, तो यहाँ पर आठवां और बारहवां भाव को भी देखेंगे। और आठवां और बारहवां भाव यानी कि धर्म का भाव है, आध्यात्म का भाव है, और यहाँ पर मंदिर को दिखाता है, धन को दिखाता है। तो क्या होगा ना, देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर आपको भक्ति की तरफ भी ले जाएंगे, धर्म करवाएंगे, रुका हुआ धन प्राप्ति के रास्ते खोलेंगे। देवगुरु यहाँ पर एक अच्छी चीज ये देंगे कि अगर स्वास्थ्य में कोई समस्या भी थी तो अब आपका स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा। बृहस्पति की नवी दृष्टि आपके चौथे घर पे होगी। अब यहाँ पर प्रॉपर्टी या वाहन प्राप्ति के योग बनेंगे, क्योंकि ये भाव जो होता है, चौ बृहस्पति की नवी दृष्टि जो आपके चौथे भाव पर है, माँ का है, प्रॉपर्टी का है, फोर व्हीलर या फिर आप वाहन का भी है, तो यहाँ पर ये गोचर बढ़िया है। अब वक्री होने पर ग्रह थोड़ी उलझने बढ़ाता है, लेकिन आपको हिम्मत भी देता है, आपकी प्रोफेशन में आपको आगे बढ़ने के रास्ते भी देता है। तो ग्रह में तो गति बहुत आ रही है, ऊर्जा भी आ रही है। आप कितना ऊर्जा चैलेंज के रूप में ले सकते हैं ये महत्वपूर्ण है। तो मेहनत करेंगे तो ये गोचर आपके लिए अति शुभ है। उपाय के तौर पर रोज ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जप कीजिए, आपके लिए बढ़िया रहेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।